हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. देखिए दोस्तों, Lucent का सीरीज चल रहा है और ये सात लेक्चर हो चुका है, आज जो है एट लेक्चर है, आठवां लेक्चर है। तो इसमें हम लोग जो है ना महाजनपद का आज करेंगे, महाजनपद पीरियड। इससे पहले हम लोग क्या किए थे, इससे पहले हम लोग वैदिक कल्चर किए थे। देखिए इस सबसे पहले आपको टाइमलाइन बताते हैं कि इसका टाइमलाइन क्या है, ठीक है। तो हड़प्पा सिविलाइजेशन या इंडस वैली सिविलाइजेशन बोलिए, हड़प्पा सिविलाइजेशन या आईवीसी बोलिए, इंडस वैली सिविलाइजेशन, उसका जो टाइमलाइन पीरियड है ना, पच्चीस सौ से पच्चीस सौ से पंद्रह सौ तक है, ठीक है। पंद्रह सौ क्या है, तो ये बीसी है, ठीक है। इसके बाद वैदिक कल्चर आता है, तो वैदिक कल्चर की हम बात करें तो पंद्रह सौ से एक हज़ार तक है, ये है वैदिक कल्चर। देखिए पंद्रह सौ की जगह ना सत्रह सौ भी देता है, तो दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, इतना इसमें मार्जिन चलता है, सौ साल पाँच सौ साल जो है ना इसमें मार्जिन चलता है, ठीक है। और वही हम लेटर वैदिक का हम डेट की बात करें, लेटर वैदिक कल्चर कब आया था, तो ये जब आया था ये था एक हज़ार से लेके पाँच सौ, ठीक है, पाँच सौ या छः सौ ये मान सकते हैं। और इसके बाद जो आया था महाजनपद पीरियड, ठीक है, महाजनपदा, ठीक है, महाजनपदा पीरियड जो था ये कब था, तो छः सौ बीसी से लेके तीन सौ पच्चीस बीसी। तो ये आप टाइमलाइन याद रख सकते हैं एज ए, ठीक है। मैं आपको मैं माइंड में मैप बन जाएगा ये किस कब कौन सा पीरियड आया। वैदिक पीरियड पंद्रह सौ से एक हज़ार पीरियड था बीसी, और लेटर वैदिक कब था तो एक हज़ार से पाँच सौ बीसी, और महाजनपद कब था तो छः हज़ार से बीसी से तीन सौ पच्चीस बीसी। तो आप ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है, आपके लिए एक लिंक करने में आपको सही रहेगा। तो देखिए इसका पहला क्वेश्चन हम लोग करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या रहा है, first question, just a minute, मुझे मार्कर चेंज करने दीजिए। हाँ, फर्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है, the India king who oppose Alexander. तो पहला जो कौन सा किंग था जो अलेक्जेंडर को अपोज किया था, तो option A Ambhi, option B Porus, option C Dhanananda, option C Chandragupta. तो वन का जो आंसर हो जाएगा, देखिए आपको आपको आंसर आता है ना तो कमेंट कर सकते हैं, अगर नहीं आता है तो मन में गेस कर सकते हैं, तो ठीक है। तो वन का जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा राजा पोरस। कहा यह जाता है कि अलेक्जेंडर ने पूरा दुनिया पे राज किया था, लेकिन जब इंडिया पे अटैक अटैक किया था ना तब ये हार गया था। तो देखिए इनका इसका जो सैनिक था ना वो काफ़ी लंबे समय से युद्ध कर रहा था, और युद्ध के साथ साथ वो अपने घर से काफ़ी दिन से दूर था, तो उसका घर वालों को याद आ रहा था, इसके चलते ना ये भी एक रीज़न था। और दूसरी बात जो चंद्रगुप्त थे ना, चंद्रगुप्त में एक थे कौन स्कॉलर थे चंद्रगुप्त में, तो वो थे चाणक्य, ठीक है। चाणक्य जो थे ना वो अपना एक, जैसे ये तालाब है तो तालाब है ना इसमें पॉइजन डाल देते हैं, और ये इन्होंने कहा था ना कि आप अगर इस रिवर को पार कर दीजिए कीजिएगा तो आपको जो है ना सैनिक को मौत होना शुरू हो जाएगा। तो इन्होंने क्या किया ना कि एक दिन पहले ही जाके ना उस रिवर में पॉइजन डाल देते हैं, जहर डाल देते हैं, और जब सैनिक इसका पानी पीता है तो इसका सैनिक बीमार पड़ जाता है, और मतलब बहुत सा ऐसे बीमार पड़ जाता है तो लड़ने के लिए तैयार नहीं होता, एक तरह से डर जाता है। तो इसके पीछे यही एक छोटा सा एक स्टोरी था कि इसके हारने के कारण भी, क्योंकि उसको लगता था कि इस रिवर को अगर पार करेंगे तो हम लोग का डेट निश्चित है। और दूसरी बात, जब पोरस जो था ना, अलेक्जेंडर और पोरस की जब लड़ाई होती है ना, आइडन स्पेस के नाम से जाना जाता है, तो राजा पोरस ने इतने ज़बरदस्त तरीके से अपना वीर, वीरता दिखाया था अलेक्जेंडर को सामने कि पोरस तो हार गया था, लेकिन इसका वीरता के कारण जो है ना अलेक्जेंडर इसको वापस जो है अपना गद्दी सौंप देता है कि तुम ही राजा रहो, ठीक है। तो ये छोटा सा स्टोरी था। और वही अगर हम बात कर लें कि अलेक्जेंडर किससे आया था, ये देखिए हिमालय था, हिमालय में तो हिमालय से आएगा नहीं तो पास था, दो पास उसको बोलते हैं ना, दो माउंटेन के बीच का जो रास्ता होता है ना उसको पास बोलते हैं। तो ये जो अलेक्जेंडर जो आया था ना, ये अलेक्जेंडर आया था वो पास से, उसका नाम था खैबर, खीबर पास, के H Y B E R, Khyber pass, ठीक है। तो खीबर पास से अलेक्जेंडर आया था, ठीक है। और एक और को पास था बोलन पास, ये भी काफ़ी फेमस था, अभी भी फेमस है। जो भी फॉरेनर जो भी आते हैं बाहर से, जैसे अलेक्जेंडर आया, उसके बाद इंडो ग्रीक, सिंथियन, ये तो पता है ना आपको। जस्ट अ मिनट मैं आपको बता ही देता हूँ नेक्स्ट पेज में जाके, ठीक है। क्रोनोलॉजी ये है, क्या है क्रोनोलॉजी, आई एस पी के, ठीक है, आई लव पी के नहीं, आई एस पी के है। तो आई से होता है इंडो ग्रीक, आई से इंडो ग्रीक। देखिए अगर ये सब मैं ना अपना मैं पिछले वीडियो में सब करा चुका हूँ, ये आपका रिवीजन हो रहा है। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप जाके प्लेलिस्ट में से जाके आप देख सकते हैं, आपके लिए बहुत बेनिफिट रहेगा। इसलिए ना, क्योंकि हर एग्ज़ाम का, हर स्टेट का एग्ज़ाम का क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है Lucent में। घटना चक्र, घटना चक्र भी सीरीज में करा रहा हूँ, उस वो भी जाके आप देख सकते हैं। आपके लिए बहुत, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं रहेगा, यही क्वेश्चन बार बार रिपीट करते रहे एग्जाम में। कभी क्वेश्चन को आंसर बना दिया जाएगा, कभी आंसर को क्वेश्चन बना दिया जाएगा, ठीक है। तो हम लोग ये बात कर रहे हैं कि इसकी क्रोनोलॉजी है, पहले इंडो ग्रीक आए, उसके बाद स्काइथियन आए।
स्काइथियन, उसके बाद पार्थियन, ठीक है, स्काइथियन के बाद पार्थियन और उसके बाद के से कुषाण, ठीक है, के से कुषाण। तो ये, ये क्रोनोलॉजी है, याद कर लीजिएगा, बेस, बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंडो ग्रीक के बाद कौन सा आया, क्वेश्चन पूछ जाएगा इंडो ग्रीक के बाद कौन आए, तो स्काइथियन है। पार्थियन से पहले कौन आए, तो स्काइथियन आए। और स्काइथियन का ही एक बहुत फेमस रूलर था, उसका नाम था रुद्रदामन। रुद्रदामन ये क्या कराता है, एक सुदर्शन लेख है। सुदर्शन लेख किसके द्वारा बनाया गया था? सुदर्शन लेख जो है ना चंद्रगुप्त के द्वारा बनाया गया था। और ये कहाँ बनाया गया था, तो ये गुजरात में बनाया गया था, ठीक है। तो एक डैम था, सुदर्शन एक डैम था, इरिगेशन के लिए यूज़ करते थे। तो इसको ना ये डैमेज हो चुका था, दूरदर्शन जो है ना दूरदर्शन बन गया था, यानी ये डैमेज हो चुका था, टूट चुका था बांध। तो रुद्रदामन जो है अपने पैसे से ये इसको बनाता है, रिपेयर करवाता है। और वहाँ पे पिलर पे इंस्क्रिप्शन पे ये लिखा हुआ था कि मैं रुद्रदामन जो है ना मैं अपने खर्च पे इस लेक को मैं बना रहा हूँ। पहले तो दो प्रॉपर्टी था ना, एक था तो पब्लिक के लिए, जो पब्लिक के लिए प्रॉपर्टी यूज़ होता था, एक था राजा का अपना धन। तो पब्लिक का प्रॉपर्टी ना यूज़ करके ये अपना धन यूज कर, यूज़ करता है, इसलिए ये इंस्क्रिप्शन पे लिखा हुआ है कि मैं रुद्रदामन मैं अपने पैसों से खर्च से, अपने पैसे के खर्च से सुदर्शन लेक का रिपेयर कराता हूँ, ठीक है। और पार्थियन भी था, तो पार्थियन ज़्यादा दिन तक नहीं रहते, ये बेसिकली जो है ना ये धर्म प्रचार कर, कर, करने के लिए आए थे ज़्यादा। तो आपको पता ही है कि इंडिया, हमारा जो इंडिया का कल्चर है वो धर्म के मामले में कितना सेंसिटिव है। जल्दी जो अपना यहाँ का जो धर्म है वो किसी दूसरे धर्म से को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, इसलिए इनका बहुत जम के विरोध होता है पार्थियन को, और ये ज़्यादा दिन तक नहीं टिक पाते, टिक पाते हैं। और कुषाण में जो है ना, कुषाण भी काफ़ी दिन तक ये रहे थे, ठीक है। तो ये कुषाण का एक फेमस रूल कौन है, इसका नाम है कनिष्क। कनिष्क का इसी के समय में ना बुद्धा का फोर्थ काउंसिल होता है। फोर्थ काउंसिल बुद्धा कहाँ हो, किसके समय होता है, तो वो होता है, वो होता है कनिष्का के समय। और ये कहाँ होता है, तो ये जम्मू कश्मीर में, ठीक है। ये आप याद रखिएगा। तो मैं थोड़ा सा इसको क्रोनोलॉजी बता दिया हूँ। वही अगर चलिए मैं आपको थोड़ा और रिवीजन करवा देता हूँ पिछले क्लास का, थोड़ा आप जो उनको आता हो तो उसके लिए अच्छी बात है, और जिनको नहीं आता है वो रिवाइज, रिवाइज, रिवाइज हो जाएगा उसके लिए, ठीक है। बस दो मिनट लगेगा आपका। History को कितने पार्ट में डिवाइड किए हैं, तो History को हम लोग तीन पार्ट में डिवाइड किए हैं। पहला कौन था, था तो पहला था प्री History, ठीक है।
ये पहला है, पहला कौन है? तो प्री History. दूसरा कौन है? तो प्रोटो History. तीसरा कौन है? तो तो History सिर्फ, ठीक है। प्री History को फिर अगेन तीन पार्ट में डिवाइड किया, तो पैलियोलिथिक हो जाएगा, फिर मेसोलिथिक हो जाएगा, फिर नियोलिथिक हो जाएगा, ठीक है। फिर पैलियोलिथिक को फिर अगेन तीन पार्ट में डिवाइड किए, तो लोअर पैलियोलिथिक, मिडिल पैलियोलिथिक और अपर पैलियोलिथिक। तो ये आप याद रखिएगा। देखिए अगर पूछेगा क्वेश्चन में कि फायर का खोज कब हुआ था, तो फायर का जो खोज हुआ था ना वो था पैलियोलिथिक में। ये सब मैं पिछले क्वेश्चन में, पिछले क्लास में सब कराया हूँ, हर क्लास में मैं रिवीजन करवा दे रहा हूँ आपको, ताकि दो मिनट लगे, ताकि आप, ताकि आपको याद हो जाए, ठीक है। तो फायर का खोज अगर पूछेगा क्वेश्चन में कहाँ कब हुआ था, किस पीरियड में, तो वो होता पैलियोलिथिक में। ये सब क्वेश्चन पूछा हुआ है ऑलरेडी, ये सब बुक में लिखा हुआ है, लेकिन statement wise, para wise, paragraph wise, तो आपको थोड़ा पढ़ने में दिक्कत होगा। मैं चार्ट ये बना दिया हूँ ताकि आपको बहुत ईजी से आसानी से इसको समझ जाए। तो फायर का यूज़ कब खोज हुआ था, तो वो तो पैलियोलिथिक में खोज हुआ था। डोमेस्टिफिकेशन यानी पशुपालन, पशुपालन कब शुरुआत हुआ था, तो ये हुआ था मेसोलिथिक पीरियड में। आपको पता है क्या कि पहले जो थे ना अमीर गरीब कैसे देखते थे, तो जिसके पास जितना जानवर, जिसके पास जितना गाय भैंस, ठीक है, बैल कुत्ता डियर हिरन, ये सब जिसके पास जितना ज़्यादा था ना वो ज़्यादा अमीर माना जाता था, यानी रिच पीपल में, और जिसके पास कम थे वो गरीब माने जाते हैं, ठीक है। तो डोमेस्टिफिकेशन पशुपालन कब शुरू हुआ था, तो ये हुआ था मेसोलिथिक पीरियड में। और वही एग्रीकल्चर की बात करें तो एग्रीकल्चर कब शुरू हुआ था, तो हुआ था ये न्यूलिथिक पीरियड में। और जब एग्रीकल्चर करेंगे, सपोज that आप ये आपका फील्ड है और यहाँ पे एग्रीकल्चर कीजिएगा, तो इसी के पास आस पास ना भटकते रहिएगा, मतलब सॉरी सेटल होइएगा, है ना, भटकते तो नहीं रहिएगा। जैसे पहले क्या था स्टोन एज में, यहाँ फल मिला तो यहाँ रहने लगे, फिर यहाँ का फल ख़त्म हो गया कहीं चल गए, माइग्रेट होकर दूसरे जगह चल गए, ठीक है। आज यूपी में है तो कल बिहार में आ गए, तो यूपी का जब फल सारा ख़त्म हो गया ना तो बिहार आ गए। अब यहाँ पे तो ये लोग थे ना माइग्रेट करते रहते हैं, कभी यहाँ यूपी, कभी बिहार, कभी एमपी, तो ऐसे माइग्रेट करते थे। लेकिन जब एग्रीकल्चर होना शुरू हो गया ना, तब ये लोग उसी के आसपास सेटल हो गए, ठीक है। और यहाँ पे फूड ग्रेन, धान, गेहूँ, बाजरा, मक्का, ये सब उपज करने लगे, तो ये सेटलमेंट शुरू हो गया था। अब आपको देखिए, आप हैं दो आदमी और आपके पास खाना है चार आदमी का, तो दो आदमी का बच गया ना, तो अब इसको क्या किया जाए, तो इसको एक्सपो एक दूसरे मतलब एक्सपोर्ट करके दूसरी जगह भेजा जाए, चाहे इंडिया में भेज दिए चाहे इंडिया के बाहर भेजिए। तो भेजने के लिए क्या यूज होगा, या तो कोई व्हीकल हो यूज होगा, या तो घोड़ा गधा यूज होगा, लेकिन उसके साथ साथ सामान कैरी करने के लिए पीछे रथ भी तो होगा ना, तो रथ में क्या रहेगा, तो पहिया। तो पहिया का जो खोज हुआ था ना, व्हील का, तो वो हुआ था न्यूलिथिक पीरियड में, ठीक है। तो आप ये याद रखिएगा, ये सब ऑलरेडी क्वेश्चन ये सब पूछा हुआ है।
प्रोटो History की अगर हम बात करें तो प्रोटो History को ही इंडस वैली सिविलाइजेशन बोलते हैं, इसको हड़प्पा सिविलाइजेशन भी बोलते हैं। और सबसे पहले जो मेटल यूज किए थे वो तो है कॉपर। कॉपर कहाँ से एक्सट्रैक्ट किए थे, कॉपर कहाँ से हम लोग को मिलता था, वो था चैल्कोलिथिक ओर से, ठीक है, चैल्कोलिथिक ओर से। वही अगर हम थर्ड की बात करें History के, History को कितने पार्ट में डिवाइड किए तो चार पार्ट में डिवाइड किए, ancient history, medieval history, modern history and world history. तो ये आपको हम जो है ना आज रिवीजन करवा दिए हैं फिर से, ताकि आपको याद हो जाए। वही अगर हम थोड़ा सा इसका टाइमलाइन चार्ट बताते हैं तो ये चार्ट भी बता ही देते हैं आपको, उसी का समरी है, ठीक है। तो सबसे पहले कौन था, सबसे पहले स्टोन एज था, ठीक है। सबसे पहले कौन था, तो स्टोन एज। उसके बाद इंडस वैली सिविलाइजेशन, उसके बाद वैदिक, वैदिक कल्चर, उसके बाद लेटर वैदिक कल्चर, उसके बाद महाजनपद, महाजनपदा। और इसी समय ना दो बहुत बड़े रिलीजन निकल के आते हैं और काफ़ी फेमस हो जाते हैं। एक था बुद्धिज़्म, एक कौन था बुद्धिज़्म, और एक था जैनिज़्म, ठीक है, और एक था जैनिज़्म। देखिए दोस्तों उस इस समय जो है ना महाजनपद के समय ना कहा जाता है कि 200 से प्लस रिलीजन चल रहे थे, फेमस थे। हर दिन नए नए रिलीजन जो है जन्म लेता था और हर दिन दिन खत्म हो जाता था। क्यों? क्योंकि किसी किसी का रूल रेगुलेशन इतना हार्ड था कि उसको फॉलो ही नहीं करता था। लेकिन जो इस समय जो सबसे ज़्यादा जो फेमस होते हैं ना वो होते हैं बुद्धिज़्म और जैनिज़्म। ये काफ़ी फेमस होता है, अभी भी है बुद्धिज़्म जो तो है अभी भी है। कहाँ? तो नेपाल हो गया, सॉरी नेपाल नहीं, इधर चाइना, जापान, ठीक है, भूटान, ये सब है। और जैनिज़्म भी काफ़ी फेमस है। तो इसके फाउंडर कौन थे? ये थे बुद्धा, है ना, बुद्धा। और जैनिज़्म का तो इसके फाउंडर जो थे वो थे ऋषभदेव, ऋषभदेव, ठीक है। और इसमें कितने ट्वेंटी फोर तीर्थंकर यानी चौबीस जो है तीर्थंकर थे। और महावीर जो थे ना वो सबसे लास्ट थे, ठीक है। महावीर जो थे ना, महावीर वो सबसे लास्ट थे, आप याद देखिएगा, ठीक है। तो महाजनपद हो गया, स्टोन एज हो गया, इंडस वैली सिविलाइजेशन हो गया, फिर वैदिक, फिर लेटर वैदिक, फिर महाजनपद। उसके बाद इसी में जो है ना कई गो है, हरेक वंश आता है, नाग वंश आता है, फिर नंद वंश आता है, फिर मौर्य वंश आता है, ठीक है, यहाँ पे मौर्य वंश आता है। इसके बाद फिर पोस्ट मौर्य, ठीक है, पोस्ट मौर्य, फिर इसी को पोस्ट मौर्य चाहे प्री गुप्ता इसी को बोलते हैं। ये सब एक क्रोनोलॉजी है कि स्टोन एज के बाद कौन सा आया, तो इंडस वैली सिविलाइजेशन आया। इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद कौन आया, तो वैदिक एज आया। वैदिक कल्चर या एज के बाद कब आया, कौन आया, तो लेटर वैदिक कल्चर आया। फिर लेटर वैदिक कल्चर के बाद कौन आया, तो महाजनपद आया। और महाजनपद में दो रिलीजन, जो दो धर्म जो है ना काफ़ी फेमस होते हैं, एक थे बुद्धिज्म, एक थे जैनिज्म। और बुद्धिज्म के जो फाउंडर थे वो बुद्धा थे, और जैनिज्म के जो फाउंडर थे वो थे ऋषभदेव, ठीक है। तो और इसके बाद डायनेस्टी आता है, तो हर एक डायनेस्टी, नाग डायनेस्टी, नंद डायनेस्टी, ठीक है, मौर्य डायनेस्टी। और मौर्य के समय ही ना इसके बाद पोस्ट मौर्य आता है, फिर फिर उसके बाद गुप्ता एज आता है, ठीक है। ये क्रोनोलॉजी है, आपको याद रखना चाहिए क्योंकि इससे भी क्वेश्चन पूछ देता है कभी-कभी, बहुत टाइम ज़्यादा चांस है कि क्रोनोलॉजी सबसे क्वेश्चन पूछ देगा, चार ऑप्शन आपको दे देगा कि बताइए, पूछिए, बोल देगा कि कौन सा इसमें करेक्ट है, ठीक है। तो हम लोग आते हैं अपना वापस क्वेश्चन पे। तो पहला हमारा क्वेश्चन था ना कि अलेक्जेंडर जो है किसके साथ, अलेक्जेंडर की लड़ाई सबसे पहले किसके साथ होता है, तो वो था राजा पोरस के साथ, ठीक है। इसी का नाम था बैटल ऑफ हाइडास्पेस, ऐसे उसका नाम है, ठीक है। तो वन का आंसर हो जाएगा बी। सेकंड क्वेश्चन देखिए, the ancient name of North Bihar. तो नॉर्थ बिहार का जो एंशिएंट नेम था वो क्या नाम था, तो option A Vajji, option B Vatsa, option C Surasena या ऑप्शन डी अवंती। तो नॉर्थ बिहार का एंशिएंट नेम क्या था, तो सेकंड का जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा वज्जी, ठीक है। सेवन का सेकंड का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वज्जी, ठीक है। वही हम इसका बात करें कैपिटल का, कि कैपिटल इसका कहाँ था वज्जी का, तो वो था विदेहा, विदेहा। वत्स का कहाँ कैपिटल था, तो वत्स का जो था कौशाम्बी, ठीक है। वत्स का कहाँ था, वत्स वत्सा का था कौशाम्बी, मैं लिख दे रहा हूँ कौशाम्बी, ठीक है। और सूरसेना का, सूरसेना का जो कैपिटल था वो था मथुरा, ठीक है। इसको याद कैसे कीजिएगा, तो देखिए सबका तो ट्रिक नहीं मिलेगा, जो जो मैं ट्रिक में जो बनाया हूँ या मैं जो सीखा हूँ वो सूरसेना, तो सूर देखिए यहाँ से पकड़िए सूर, और यहाँ से सूर कैसा पकड़े हैं तो बहुत मधुर, मधुर या मथुर बोलिए, ठीक है। तो जब बांसुरी कोई बजाता है तो उसका कैसा सुर होता है, तो बहुत मधुर होता है। तो यहाँ से आप पकड़ लीजिएगा कि सूरसेना का जो कैपिटल होगा वो होगा मथुरा, ठीक है। वत्स का क्या हो जाएगा, वत्स कौशाम्बी, ठीक है। और अवंती का दो कैपिटल था, एक था नॉर्थ और एक था साउथ। तो नॉर्थ में कौन सा है, तो नॉर्थ में जो है ना वो है उज्जैन, ठीक है।
और साउथ का जो है ना वो है महिष्मती। साउथ में कौन है? तो महिष्मती, वही महिष्मती, जय महिष्मती, बाहुबली, बाहुबली देखे होंगे ना। तो साउथ, साउथ अवंती का जो कैपिटल था वो था महिष्मती, और नॉर्थ का जो कैपिटल था वो था अवंती। अवंती कहाँ है? तो उज्जैन में, ठीक है दोस्तों। अवंती, अवंती का राजधानी कहाँ था? तो उज्जैन, ठीक है। नॉर्थ में, नॉर्थ अवंती का नॉर्थ में कैपिटल जो था, अवंती का दो कैपिटल था, एक नॉर्थ में कैपिटल था, एक साउथ में कैपिटल था। तो नॉर्थ में कैपिटल था उसको बोलते थे उज्जैन, और साउथ में जहाँ कैपिटल था उसको बोलते थे महिष्मती। तो ये आप याद रखिएगा, ठीक है। सेकंड हो गया। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, in ancient India the earliest capital of Magadha kingdom. तो मगध का जो है ना अर्लीस्ट कैपिटल कौन सा है, ये आपको बताना है, ठीक है। और मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर कुछ और एक्स्ट्रा बता ही देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको याद हो जाए ये सब, ठीक है। जस्ट अ मिनट। हाँ देखिए दोस्तों, महाजनपद टोटल कितने हुए? जैसे अभी जो स्टेट है ना हमारा, स्टेट कितना है? ट्वेंटी एट स्टेट है एंड एट यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। तो उस समय जो है ना महाजनपद कितने थे? टोटल सोलह महाजनपद थे। तो ये कैसे हमको मालूम चला कि सोलह महाजनपद थे? एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट, टेक्स्ट है जिसका नाम है अंगुत्तर निकाय, ठीक है, अंगुत्तर निकाय। तो इसमें जो है ना सारा सोलह महाजनपद का नाम दिया हुआ है। तो इसको कैसे याद कीजिएगा आप? तो इसको पकड़िए, देखिए अंगूर खाते हैं ना, अंगूर फल जो है, तो ऐसा समझ लीजिए कि सोलह जो महाजनपद है ना वो इस अंगूर में बंद है, तो इससे आप याद रख, रख सकते हैं, ठीक है। अब मैं आशा करता हूँ कि आपका डाउट क्लियर हो रहा होगा। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा, और जो दोस्त आपका ये तैयारी करता है जनरल का, तो उसको भी आप इसको भेज सकते हैं, आपके लिए बेनिफिशियल है, ठीक है। अगर कोई सजेशन हो तो बता दीजिएगा। तो हम अपने आते हैं वापस क्वेश्चन पे, ठीक है। तो सोलह महाजनपद था, ये सोलह महाजनपद किस में लिखा हुआ है? तो अंगुत्तर निकाय में लिखा हुआ है। अंगुत्तर निकाय कौन सा है? तो ये बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, तो ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं। Third number question, third number question पूछ रहा है कि मगध का जो है ना अर्लीस्ट कैपिटल कौन था? उससे पहले आपको ये जानना होगा कि इसमें जो है ना, जस्ट अ मिनट, कितने डायनेस्टी थे, ठीक है। सोलह महाजनपद थे। सोलह महाजनपद जो थे ना सबको जीत लेता है कौन? तो वो था मगध।
सबको जीत लेता है, अवंती, जैन, कौशाम्बी सबको जीत लेता है, ठीक है। अपने मतलब एनी हाउ लड़के मैट्रिमोनियल्स यानी शादी करके राजा महाराजा के बेटी से शादी कर लिया और दहेज में मिल गया काशी। तो इस तरह से डिप्लोमेटिक करके जो है ना अपने में मिला लेता है। तो सोलह महाजनपद है, महाजनपद मगध सबको जीत लेता है, मगध के अंदर सब आ जाते हैं, ठीक है। मगध पर सबसे पहले जो डायनेस्टी रूल करती है उसका नाम था हरेक, हरेक डायनेस्टी, ठीक है, हरेका डायनेस्टी, ठीक है। दूसरा जो था वो था नाग डायनेस्टी, नाग डायनेस्टी। तीसरा जो था वो था नंद डायनेस्टी। चौथा जो था वो था मौर्य डायनेस्टी। अभी सब मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा अभी, ठीक है। उसके बाद मौर्य डायनेस्टी के बाद शुंग, शुंग डायनेस्टी, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। आगे हम बात करें, हाँ अब इसका हम बात करते हैं कौन किसका बाद फाउंडर था। तो हर एक डायनेस्टी का जो फाउंडर था ना वो था बिंबिसार। हर एक डायनेस्टी का जो फादर था ना वो था बिंबिसार, बिंबिसार, ठीक है। अब इसी तरह एक नाम भी है, अशोका का फादर है, अब कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, दोनों का नाम मिलता जुलता है, दोनों अक्सर आप कंफ्यूज हो जाते होंगे। तो हर एक डायनेस्टी का फाउंडर कौन था, तो वो था बिंबिसार। बिंबिसार का बेटा कौन था, वो था अजात शत्रु, ठीक है, अजात शत्रु। अजात शत्रु का बेटा कौन था, तो वो था उदयन। ये दो नाम जो है ना, एक बिंबिसार एक उदयन, ये दो नाम ऐसे हैं ना कि इस, इसी की तरह मिलता जुलता जो है ना दो और राजा हैं, और उन्होंने भी काफ़ी फेमस काम किया है, तो इसलिए आप थोड़ा कंफ्यूज होएगा। आज मैं दोनों कन्फ्यूजन आपका दूर करने वाला हूँ। तो हर एक डायनेस्टी का फाउंडर कौन था, बिंबिसार। बिंबिसार का बेटा अजातशत्रु, अजातशत्रु का बेटा उदयन। बिंबिसार जो है ना काफ़ी दिन तक शासन करता है और ये गद्दी छोड़ता ही नहीं है। तो अजातशत्रु को गुस्सा आता है और ये बिंबिसार को मार देता है, ठीक है। ये बोलता है कि ये बोलता है कि पापा जी कितना दिन तक शासन कीजिए, अब बेटा को भी शासन करने दीजिएगा। तो बेटा बाप जो है नहीं हटता है, तो आ जाता है बेटा गुस्सा और ये अजातशत्रु अपने फादर को बिंबिसार को मार देता है। तो आप समझ सकते हैं कि इतने खतरनाक खतरनाक जो है राजा मगध एम्पायर में हुए हैं कि अपने बाप को मारने से नहीं हिचकते थे, ठीक है। और देखिए ये भी कहा गया अब जैसे कीजिएगा ना आपके साथ भी उसी तरह होगा। तो जैसे बिंबिसार को किसने मारा, तो अजातशत्रु ने मारा। ठीक इसी तरह उदयन ने अपने फादर अजातशत्रु को मार देता है। अजातशत्रु का बेटा कौन, तो उदयन, ठीक है। तो उदयन भी जो है ना अपने फादर को मार देता है।
बिंबिसार का बेटा कौन? अजातशत्रु। अजातशत्रु का बेटा कौन? उदायन। तो बिंबिसार को अजातशत्रु मार देता है और उद अजातशत्रु को उदायन मार देता है, ठीक है। तो वापस हम लोग आते हैं अपने क्वेश्चन पे, ठीक है। क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, थोड़ा सा थ्योरी मैं आपको एक्स्ट्रा बता दी। हाँ, तो मगध का राजधानी कौन सा है? पहला जो मगध का राजधानी है वो है राजगृह, ठीक है। सबसे जो पुराना जो है, सबसे पहला जो डिस्ट्रिक्ट कैपिटल, सॉरी डिस्ट्रिक्ट नहीं कैपिटल जो है ना वो है राजगृह, या इसी को हम लोग बोलते हैं गृहराज, ठीक है, गृहराज। और ये जो है ना पाटलिपुत्रा, ये था सेकंड कैपिटल, ठीक है, सेकंड कैपिटल पाटलिपुत्रा किसके द्वारा बनाया जाता है? तो ये उदयन के द्वारा बनाया जाता है, स्टेब्लिश किया जाता है, ठीक है ना, कैपिटल। तो थर्ड का जो आंसर हो जाएगा बी। फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, when Alexander invade India who were the ruler of Magadh. तो जब अलेक्जेंडर जो है ना आक्रमण करता है इंडिया पे, तो इंडिया, इंडिया में रूलर कौन था? तो option A Haryanka dynasty, option B Naga dynasty, Shishunaga, option B Nanda dynasty, option D Maurya dynasty. तो इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा नंद डायनेस्टी। क्यों? नंद डायनेस्टी नहीं ना चाणक्य को बेइज्जती करके भगाया था, और चाणक्य जो है ना उस समय प्रण लेता है कि मैं तुमको हरा के रहूँगा। तो लास्ट में चाणक्य, चाणक्य सॉरी चाणक्य ना प्रण लेता है कि हम तुमको हरा के रहेंगे, और चाणक्य जो है चंद्रगुप्त मौर्य के साथ मिलकर नंद डायनेस्टी को उखाड़ फेंकता है, है ना, तख्ता पलट कर देता है। तो फोर का जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा सी। फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए, which of the following ruler of Magadh was the contemporary of Alexander the Great. तो जब अलेक्जेंडर जब आक्रमण किया था ना, उस समय इंडिया का राजा कौन था? ऊपर में तो डायनेस्टी पूछा है कि डायनेस्टी कौन था, तो नंद डायनेस्टी था। नीचे में राजा पूछा कि राजा कौन है, तो option A Mahapadmananda, option B Dhanananda, option C Shukla, फिर ऑप्शन डी चंद्रगुप्त मौर्य। तो महापद्मानंद जो थे ना, ये नंद डायनेस्टी के फाउंडर थे, ठीक है। तो इसके बाद कौन आता है, तो ये आता है लास्ट रूलर जो है धनानंद। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, ठीक है, फाइव का बी। सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए, where was the seat of first republic of the world world in six century. Where was the seat of first republic of the world in six century. तो इसका आंसर बताना है, तो option A Vaishali, option B Athens, option C Sparta या ऑप्शन डी पाटलिपुत्रा। तो ये हो जाएगा वैशाली, ठीक है। इसी में था, इसी के पास में वो था लिच्छवी। तो सिक्स का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए वैशाली। सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, by which ruler Pataliputra was chosen chosen for the first time as a capital. तो किस रूलर जो है, किस रूलर ने पाटलिपुत्रा को पहला कैपिटल चूज किया था? तो option A Ajatashatru, option B Kalashoka, option C Udayin या ऑप्शन डी कनिष्क। तो देखिए मैं ऊपर के थ्योरी में ना आपको ये बता चुका हूँ, ठीक है।
ये मैं बताया हूँ क्योंकि बहुत फेमस है ये। तो इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा सी, ठीक है, सेवन का सी, उदयन। उदयन ने ना सबसे पहला कैपिटल, पहला कैपिटल तो मगध का था जो वो था, देखिए ऊपर में हम लोग क्वेश्चन देखे थे ना, थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, पहला जो कैपिटल था वो था गृह राज या राजगिरी, सेकंड कैपिटल था वो था पाटलिपुत्रा। तो ये किसके द्वारा बनाया जाता है? तो ये बनाया जाता है उदयन के द्वारा, ठीक है। एट नंबर क्वेश्चन देखिए, the list of sixteen Mahajanapada is available in, तो सिक्सटीन महाजनपद जो लिस्ट जो है वो किस में है, कहाँ लिखा गया है, मेंशन किया गया? तो option A Mahabharata, option B Anguttara Nikaya, option C Chando Chandogya Upanishad या ऑप्शन डी संयुक्त निकाय। तो अभी जस्ट ऊपर में हम बताए हैं कि इसको अंगूर अंगूर समझ लीजिए, और अंगूर में सोलह महाजनपद बंद है, तो यहाँ से आप आसानी से पकड़ सकते हैं कि इसका आंसर हो जाएगा हो जाएगा बी, एट का बी। नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए, which was the first capital of Magadha, तो मगध का पहला कैपिटल कौन है? तो option A Pataliputra, option B Vaishali, option C Grihraj या जिसको राजगृह भी बोलते हैं, और ऑप्शन डी चंपा। तो फर्स्ट जो है ना वो है गृहराज, पाटलिपुत्रा जो है वो है सेकंड, ठीक है, पाटलिपुत्रा क्या है तो वो है सेकंड। और चंपा का बात करें तो चंपा है वो है अंग, अंग का राजधानी कहाँ है? तो चंपा है, ठीक है, अंग का है तो चंपा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, ठीक है, टेन नंबर क्वेश्चन देखिए, हु फाउंडेड द पाटलिपुत्रा, तो पाटलिपुत्रा कौन किसने फाउंड किया था? तो option A Udayin, option B Ashoka, option C Bimbisara या ऑप्शन डी महापद्मनंदा। तो टेन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उदयन, ठीक है। बिंबिसार के समय तो राजगिरी ही था पहला कैपिटल, ठीक है, और अशोका के समय जो है ना थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल जो होता है वो होता है पाटलिपुत्रा में। अशोका का समय जो है थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ होता है? तो पटना में होता है, तो ये याद रखिए। और महापद्म कौन है? तो ये नंद डायनेस्टी के फाउंडर हैं। यह देखिए, देखिए फोर्टी एट से फिफ्टी टू तक Bpsc में पूछा है दो हज़ार आठ तक। इलेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, by by whom the first republic of world was establish in Vaishali, तो किसके द्वारा जो है ना पहला रिपब्लिक एस्टेब्लिश किया गया था? तो option A Maurya, option B Nanda, option C Gupta या ऑप्शन डी लिच्छवी। तो ये हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा जो है ना इसका जिक्र किया गया था, इसलिए क्वेश्चन जो है ना यूपीएससी में भी क्वेश्चन ये पूछ दिया था, सेम टू सेम क्वेश्चन पूछ दिया था यूपीएससी में, ठीक है। तो इलेवन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी लिच्छवी, ठीक है ना। लिच्छवी ने सबसे पहले कैपिटल रिपब्लिक जो है ना शुरू किया था पूरे वर्ल्ड में, समझ जाइए हम लोग कितने आगे थे। आज जो अमेरिका ब्रिटेन दावा करता है ना कि हम सुपीरियर हैं, तो वो हमारे सामने कुछ भी नहीं थे भाई।
ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन देखिए, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन आपको मिलाना है। तो ये किंग है और उसका किंगडम है, तो देखिए आपको इसमें से जो मिलता है वो पहले उसको मिलाइए। तो अजात शत्रु, अजात शत्रु किसका था? तो मगध का। अब ऑप्शन में देखिए कोई मिलता है क्या? तो डी का वन, तो इसी से आपका आंसर बन जाएगा सी हो जाएगा, ठीक है। आगे ऑप्शन आपको देखने की ज़रूरत भी नहीं है, है कि नहीं, लेकिन मैं फिर भी आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। अजात शत्रु का कहाँ का था? राजा मगध का। उदयन जो था प्रसेनजित, ठीक है, तो प्रसेनजित जो था ना वो था कौशाला का, ठीक है। और उदयन, उदयन जो था वो था वत्स, ठीक है। उदयन कहाँ का था? वो था वत्स। और वही हम बात कर लें प्रतियोगिता, प्रद्योता, तो ये कहाँ था? अवंती का। और ये, ये राजा कौन था? तो जब प्रद्योक्ता जो था ना, जब बीमार पड़ता था, जब बीमार पड़ता है ना, तो बिंबिसार ने राज अपने जीविका को भेजता है, जो वहाँ का जो आयुर्वेद था, वैद्य था, उसको भेजता है। इसको जॉन्डिस हो जाता है, ठीक है, तो इसको जब वो भेजता है तो वो ठीक हो जाता है। तो बारह का आंसर हो जाएगा, हो जाएगा सी। थर्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, which, which early ruler of Magadha murder his father to ascend the throne and in turn was murder by his own son. वह कौन सा ऐसा राजा था जो अपने पिता को मारता है लेकिन फिर उसका बेटा भी उसको मार देता है? तो जस्ट मैंने यहाँ पे आपको बताया था थ्योरी में, कहीं पे तो बताया हूँ, देखिए हाँ इसमें बताया हूँ। बिम-, बिंबिसार है, बिंबिसार को किसने मारा? तो अजात शत्रु ने मारा। फिर अजात शत्रु को किसने मारा? तो उसी का बेटा उदयन ने मारा, ठीक है। ये सब गद्दी का खेल है भाई, गद्दी में कोई बाप बेटा कोई किसी को नहीं जानता है, ठीक है। पावर का लत जब लगता है ना, तो थर्टीन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, ठीक है, Ajatashatru. Fourteen number question, among the following Magadha, among the following Magadhan dynasty in the chronology order. तो आपको क्रोनोलॉजी ऑर्डर बताना है, ठीक है। तो मैंने भी आपको यहाँ पे बताया हूँ, ठीक है, कौन सा है। तो सबसे पहले हर एक डायनेस्टी, उसके बाद नाग डायनेस्टी, उसके बाद नंद डायनेस्टी, उसके बाद मौर्य डायनेस्टी, उसके बाद शुंग डायनेस्टी। तो इसका जो आंसर हो जाएगा, आप आई होप कि आप बता दीजिएगा इसको। अब सबसे पहले हर एक डायनेस्टी को इस पर पहले पर रखिए, उसके बाद नाग डायनेस्टी, तो नाग डायनेस्टी इसमें दिया नहीं है, तो उसके बाद नंद डायनेस्टी हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले फोर, उसके बाद वन, उसके बाद थ्री, ठीक है। तो फोर्टीन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी।
फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, Mahajanapada situated on the bank of river Godavari was. तो गोदावरी रिवर के बैंक में कौन सा महाजनपद है? तो option A Avanti, option B Vatsa, option C Asmaka या ऑप्शन डी कंबोज। तो फिफ्टीन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, ठीक है, असा असाका, ठीक है, असाका जो है ना गोदावरी रिवर के किनारे में है। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन देखिए, who was the founder of Nanda dynasty. तो नंद डायनेस्टी का फाउंडर कौन है? तो option A Bimbisara, option B Mahapadmananda, option C Ajatashatru या ऑप्शन डी धनानंद। तो बिंबिसार का ही बेटा ना अजातशत्रु है, ठीक है। अब बिंबिसार अजातशत्रु अपने बाप को मार देता है, कौन था, क्यों? तो उसको राजगद्दी चाहिए था और उसका बाप छोड़ नहीं रहा था, बोला कि बेटा जब तक हम जिंदा रहेंगे तब तक तुमको हम बनने नहीं देंगे। तो अजातशत्रु जब इसका बाप सोया रहता है तो वहाँ पे मार देता है। देखिए महापद्मनंद महापद्मनंदा की बात करें तो ये नंद डायनेस्टी का फाउंडर था और इसी का जो है ना सक्सेसर वो था धनानंद। और इसके समय ही अशोका जो है, सॉरी अशोका नहीं, अलेक्जेंडर, अलेक्जेंडर जो है वो आक्रमण करता है, अटैक करता है इंडिया पे, ठीक है। उस टाइम पीरियड कब था? तो तीन सौ छब्बीस बीसी, तीन सौ छब्बीस बीसी में ना अलेक्जेंडर आता है और तीन सौ पच्चीस बीसी में चला जाता है। अब बोलिएगा कि ऐसे कैसे, तीन सौ छब्बीस तीन सौ पच्चीस में आना चाहिए था, तीन सौ छब्बीस में जाना चाहिए था। अब तो उल्टा बताने लगता है, गलत बता रहे। नहीं, गलत नहीं बता रहे हैं, आपको शायद टाइमलाइन के बारे में मालूम होना चाहिए कि जीरो जीरो मतलब ईसा मसीह का जन्मदिन, ठीक है। इससे पहले को बीसी बोलते हैं, इसके बाद को एडी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ से हम तीन सौ छब्बीस से स्टार्ट कर रहे हैं, सपोज that तीन सौ निन्यानवे से चार सौ से स्टार्ट कर रहे हैं, ये हो जाएगा इसके बाद बोला तीन सौ निन्यानवे, ठीक है, फिर तीन सौ अंठानवे, यानी इधर से उल्टा गिनती शुरू होता है। तो तीन सौ छब्बीस में आता है, तीन सौ पच्चीस में चला जाता है, फिर यहाँ पे ठीक है बढ़ते हैं तीन सौ दस, नौ, आठ, सात, जीरो, उसके बाद जीरो, फिर उसके बाद फिर यहाँ से चलता है एक, दो, तीन, चार, तो ऐसे हो, ऐसे होता है टाइमलाइन, ठीक है। आई होप कि आपको समझ में आ रहा है। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन तो इसी से आएगा, चाहे कोई किसी भी एग्जाम को उठा कर देख लीजिए, यही क्वेश्चन रिपीट करता रहेगा। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए, हाँ तो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का जो हमारा पूछ रहा था नंद डायनेस्टी का फाउंडर कौन है, तो इसका आंसर हो जाएगा, हो जाएगा बी, सिक्सटीन का बी। एट सेवेंटीन नंबर क्वेश्चन देखिए, which one of the following dynasty was ruling over the North India at the time of Alexander invasion. तो नॉर्थ इंडिया में कौन जो है ना वो रूल करता था जब अलेक्जेंडर आता है, तो अलेक्जेंडर कब आता है? तो तीन सौ छब्बीस बीसी में आता है, आके इंडिया पे अटैक करता है। तो उस समय जो है कौन सा रूलर रूल कर रही थी? तो option A Nanda dynasty, option B Maurya dynasty, option C Shunga dynasty, option D Kanva dynasty. तो इसका जो आंसर हो जाएगा ए, सेवनटीन का आंसर हो जाएगा ए। एटीन नंबर क्वेश्चन देखिए, Who among the following was not a contemporary on the there other there, यानी तीनों जो है कौन सा है जो तीनों के साथ कंटेम्प्रेरी नहीं है? तो option A Bimbisara, option B Gautam Buddha, option C Prasenjit. तो एटीन का जो आंसर हो जाएगा ना वो हो जाएगा, ये भी था कंटेम्प्रेरी, ये भी था कंटेम्प्रेरी, ये भी था कंटेम्प्रेरी, इसका मतलब सी हो जाएगा। कंटेम्प्रेरी का मतलब होता है ना, जैसे कोई यहाँ पे यूपी में कोई ए रूल कर रहा है तो उसी सेम सेम टाइम में बी जो रूल कर रहा है वो है बिहार में, ठीक है। तो दोनों एक साथ रूल कर रहे हैं। मान लें कि यहाँ पे यूपी में ए रूल कर रहा है तो बिहार में बी रूल कर रहा है, ठीक है। तो दोनों पैरेलल चल रहा है। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन देखिए, अगर उससे ज़्यादा समझ में नहीं आता है तो जैसे कि आप पढ़ रहे हैं अभी यूपीएससी का या Bpsc चाहे स्टेट पीसी का तैयारी कर रहे हैं, ठीक, आप उसी की तरह आपके कजन भी जो पढ़ रहे होंगे, है ना, तो ये दोनों कॉन्टेम्प्रेरी है, यानी एक दूसरे के समांतर है, पैरेलल है। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन देखिए, between between which of the following was ancient town of Taxila located. तो किस रिवर के बीच में ना तक्षशिला लोकेटेड है? तो option A Indus Jhelum, option B Indus sorry option B Jhelum Chenab, option C Chenab Ravi, option D Ravi Beas. तो आपको शायद क्रोनोलॉजी मालूम है क्या रिवर का। तो सबसे पहले आता है इंडस, झेलम, चेनाब, रवि, ब्यास, उसके बाद सतलज। तो आप याद रखिएगा ये सब क्रोनोलॉजी है। सबसे पहले इंडस, झेलम, चेनाब, रवि, ब्यास, सतलज। तो ये जो है ना, ये दो के बीच में है ना, इसी के बीच में तक्षशिला लोकेटेड है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इंडस एंड झेलम। नाइन्टी का हो जाएगा ए। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए, which one of the following has not come to India with Alexander. तो अलेक्जेंडर के साथ जो है ना कौन नहीं आता है? तो option A Nearchus, option B Onesicritus, option C Aristobulus या ऑप्शन डी डेमकस। तो ट्वेंटी का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डेमकस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। तो from from among the following Mahajanapada identify the Gana Sangha. तो इसमें से कौन है संघ, उसको आइडेंटिफाई करना है। तो option A Magadha, option B Vajji, option C Avanti, option D Kosala. तो ट्वेंटी वन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, ठीक है, वज्जी।
तो देखिए मैं फिर से वही बताऊंगा, बोलूँगा आपसे एज ए रिक्वेस्ट कि अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक सब लाइक कर दीजिएगा, और आपका कोई सजेशन है तो वो भी आप बता दीजिएगा, ठीक है। क्योंकि वीडियो बनाने में थोड़ा बहुत मेहनत लगता है दोस्तों, आपका प्यार सपोर्ट जो है ना हम लोग को एनर्जी देता है। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग रिलीजन मूवमेंट करेंगे, और आप जाके प्लेलिस्ट में चेक कर लीजिए, और बहुत समय वीडियो डालता हूँ, घटना चक्र का भी सीरीज चल रहा है, प्लस करंट अफेयर का भी सीरीज चल रहा है, तो अभी आपके लिए बहुत सभी लाने वाला हूँ। N C R T, spectrum, Laxmikant मैं सब कराऊंगा अभी। तो देखिए हिस्ट्री का जो क्वेश्चन है ना इससे बाहर नहीं जाएगा, अगर जाएगा भी तो थर्टी नंबर क्वेश्चन में एक या दो क्वेश्चन जो है ना रहेगा, छूटेगा, बाकी सब सारा क्वेश्चन बन जाएगा। मैं वही मैं बेसिकली आपको बताना चाह रहा हूँ। और चलिए आपको कुछ रिवीजन करवा देते हैं फिर से। हिस्ट्री को तीन पार्ट में, pre history, proto history, history. Pre history को तीन पार्ट में, फिर palaeolithic, mesolithic, neolithic. Proto history को फिर क्या कहते हैं तो इंडस वैली सिविलाइजेशन बोलते हैं, या इसी को ब्रोंज एज भी बोलते हैं। और हिस्ट्री को तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं तो ancient, medieval, modern and world. अब बताइए प्री हिस्ट्री को, हिस्ट्री को कितने पार्ट में डिवाइड करते हैं तो तीन पार्ट में, कौन सा? प्री हिस्ट्री, प्रोटो हिस्ट्री और उसके बाद हिस्ट्री। प्री हिस्ट्री को फिर अगेन तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक। फिर प्रोटो प्रोटो हिस्ट्री को और क्या बोल सकते हैं, किस नाम से जाते हैं? उसका नाम था इंडस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है, या उसी को बोलते थे हड़प्पा सिविलाइजेशन। हड़प्पा सिविलाइजेशन इसको क्यों बोलते थे? क्योंकि सबसे पहले जो खुदाई शुरू हुआ था ना वो था हड़प्पा के आसपास, इसलिए वहाँ का नाम ही दे दिया कि लो भाई हड़प्पा सिविलाइजेशन हो गया, ठीक है। और हिस्ट्री का तो आपको पता है कि ancient, medieval, modern and world. वही अगर हम टाइमलाइन की बात करें तो कहाँ के टाइमलाइन, हाँ तो सबसे पहले स्टोन एज आया, उसके बाद इंडस वैली सिविलाइजेशन, उसके बाद वैदिक, उसके बाद लेटर वैदिक, उसके बाद महाजनपद। ये कितना, सोलह महाजनपद। सोलह महाजनपद कहाँ मेंशन है तो ये अंगुत्तर निकाय में, एक अंगूर के अंदर बने सोलह महाजनपद, ठीक है। और इस समय ही ना बुद्धिज्म, जैनिज्म काफ़ी फेमस होता है, इसमें बुद्धिज्म जैनिज्म काफ़ी फेमस होता है। और बुद्धिज्म के फाउंडर थे बुद्धा और जैन के फाउंडर थे ऋषभ देव। और जैन के लास्ट जो गुरु थे ना वो थे महावीरा, ठीक है। और महाजनपद में ही कई को डायनेस्टी आता है, सबसे पहले हर एक डायनेस्टी आता है, उसके बाद नाग डायनेस्टी आता है, उसके बाद नंद डायनेस्टी आता है, उसके बाद मौर्य डायनेस्टी आता है। तो हर एक डायनेस्टी का जो फाउंडर थे ना वो थे बिम बिम्बिस बिम्बिसार, ठीक है। हर एक डायनेस्टी के कौन थे, मैं इसलिए थोड़ा सा बोलने में रुक गया ना क्योंकि एक बिम्बिसार है हाँ, यहाँ पर मैंने लिखा हूँ, देखिए एक बिंबिसार है, एक बिंदुसार है। तो बिंदुसार ने जो है ना, ये अशोका का फादर है, ठीक है। दोनों का नाम मिलता जुलता जुलता है, इसलिए थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो जाता है, लेकिन मैं आपको कन्फ्यूजन दूर करने वाला हूँ। बिंबिसार जो था ना, वो हर एक डायनेस्टी को फाउंड किया था, ठीक है। और बिंदुसार जो है ना, ये मौर्य पीरियड से रिलेटेड है, मौर्य डायनेस्टी से रिलेटेड है। तो बिंबिसार का बेटा कौन था? अजातशत्रु। और बिंदुसार का बेटा कौन था? तो अशोका। तो ये आप याद रखिएगा, ठीक है। तो हम लोग वही क्रोनोलॉजी समझ रहे थे डायनेस्टी का, किसके बाद कौन आया कौन आया, ठीक है ना। तो हो गया ये। अब हम तो यहाँ पे हर एक डायनेस्टी आता है, नाग डायनेस्टी आता है, नंद डायनेस्टी आता है, मौर्य डायनेस्टी आता है। तो हर एक डायनेस्टी का जो फाउंडर होता है वो होता है बिंबिसार, और नाग डायनेस्टी का जो फाउंडर होता है वो होता है शिशु नाग। नाग वही नाग देवता। <laughs> नंद डायनेस्टी का जो होता है वो होता है महापद्मानंदा। और मौर्य का, मौर्य वंश का तो आपको पता ही होगा, चंद्रगुप्त प्रथम। तो ये आप याद रखिएगा। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, क्योंकि फिर क्वेश्चन वीडियो बड़ा हो जाएगा, फिर आपके लिए बोरिंग हो जाएगा, ठीक है। हम नहीं चाहते कि बोरिंग, आप जो है इंजॉयमेंट के साथ पढ़ें। और लास्ट में वही बोलूँगा दोस्तों, जिसको इसको जितना से ज़्यादा ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, जो तैयारी कर सकते हैं, इतना भी लैंग्वेज टफ नहीं है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, ऑल द बेस्ट, और तैयारी करते रहिए। Thank you.